हेलो एवरीबॉडी, इस एपिसोड में हम लोग बात करेंगे EKI Energy Services Limited के बिजनेस के बारे में एंड इस कंपनी के क्वार्टर फोर रिजल्ट्स को भी यहाँ पर डिस्कस करेंगे। देखिए, कंपनी का जो बिजनेस है यहाँ पे एडवाइजरी सर्विसेज के अंदर है, सर्टिफिकेशन सर्विसेज के अंदर है, ट्रेनिंग सर्विसेज के अंदर है। इसके अलावा कुछ प्रोजेक्ट्स कंपनी यहाँ पर अंडरटेक करती है, उसके अंदर इनका बिजनेसेस है, बट मेजर बिजनेस जो है वो यहाँ पे एडवाइजरी की तरफ से आता है, तो वो एक फैक्टर यहाँ पर समझना जरूरी हो जाता है। देखो, कंपनी काम करती है यहाँ पर क्लाइमेट सस्टेनेबिलिटी, इसके अलावा नेट कार्बन न्यूट्रल की तरफ, एंड यूरोप में जो है सबसे ज्यादा फोकस है आज की डेट में नेट कार्बन न्यूट्रलिटी की तरफ। तो यहाँ से जो मैक्सिमम रेवेन्यू जो कंपनी ड्राइव करती है वो यूरोप साइड से ही करती है, एंड बाकी भी जो रेवेन्यू का मिक्स है in terms with countries and continents वो आपके स्क्रीन पे आ रहा होगा। अगर हम लोग यहाँ पर बात करते हैं इस कंपनी के क्लाइंटेल की, तो बहुत अच्छे क्लाइंटेल है, डोमेस्टिक के अंदर भी बहुत अच्छा क्लाइंटेल है कंपनी के पास में, एंड इनफैक्ट इंटरनेशनल में भी काफी अच्छा क्लाइंटेल है इनके पास में। सारे नाम आपके स्क्रीन पर भी आ रहे होंगे। इनफैक्ट अगर हम लोग यहाँ पर एक चीज समझे इस कंपनी के अराउंड, तो ये जो सेक्टर है क्लाइमेट एडवाइजरी सेक्टर, ये बहुत तेजी से ग्रो करता हुआ हमें नजर आ रहा है, because सारी की सारी कंपनीज जो है यहाँ पर अपने कार्बन फुटप्रिंट को कम करना चाहती है, एंड कंपनी जो है उसी तरफ आपकी हेल्प करती है, उसी तरफ आपको गाइड करती है। तो ये एक फैक्टर यहाँ पर समझना बहुत ज्यादा जरूरी हो जाता है। अब देखिए, यहाँ पर कंपनी जो है आपको दो तरीके की सर्विसेज यहाँ पर ऑफर करती है। एक क्लाइमेट चेंज एडवाइजरी सर्विसेज, जिसके अंदर ये सारी की सारी चीजें चेक करेंगे, मॉनिटर करेंगे, वेरीफाई करेंगे, एंड उसके बाद में यहाँ पे आप सर्टिफिकेशन भी ले सकते हैं। एंड दूसरा होता है यहाँ पे ट्रेनिंग सर्विसेज। ट्रेनिंग सर्विसेज के पार्ट हो गए जैसे यहाँ पे इलेक्ट्रिकल सेफ्टी हो गई, इसके अलावा क्या क्या कर सकते हैं जिनसे यहाँ पर कार्बन फुटप्रिंट कम हो, तो वो सारी चीजें जो है यहाँ पर कंपनी बताती है। देखिए, यहाँ पर कंपनी में प्रीवियसली कुछ ना कुछ प्रॉब्लम्स रहे हैं, be it in terms of stock price, क्योंकि प्राइस जो है वो काफी ज्यादा मैनिपुलेट होता हुआ नजर आया था। अगर हम लोग बात करते हैं सेल्स की, तो सेल्स नंबर भी एक समय पे कंपनी के काफी ज्यादा थे, and it is difficult to question कि यहाँ पर कंपनी उस सेल्स नंबर को मेंटेन कर भी पाएगी कि नहीं, तो वो चीज भी यहाँ पर हमें देखने को मिल रही है डेफिनेटली, एंड वो फैक्टर समझना जरूरी हो जाता है। Anyways, coming to the quarter four results of this company, यहाँ पर सेल्स जो है वो हमें कम होते हुए नजर आई हैं। ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन की अगर हम लोग बात करते हैं इस कंपनी की, तो वो नेगेटिव के अंदर है, ऑल्दो वो भी हमें कम होता हुआ नजर आया, तो वो कहीं ना कहीं एक पॉजिटिव पॉइंट रह सकता है, but it is too early to say anything for this company, because हमें आगे के रिजल्ट्स को मॉनिटर करना बहुत ज्यादा जरूरी होगा कि कंपनी मार्जिन्स को लाएगी कैसे, पॉजिटिव कैसे लेके आएगी एंड सस्टेन कैसे करेगी। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पे हम लोग को देखने को मिलेगा। अच्छा, दूसरी चीज यहाँ पे अगर हम लोग लॉस की बात करें तो वो थोड़ा सा मिनिमाइज हुआ है, बिकॉज ऑपरेटिंग लेवल पर लॉस कम था कंपनी को, क्योंकि यहाँ पर सेल्स कम थी, तो वो एक फैक्टर यहाँ पर आपको समझना जरूरी हो जाता है। अभी एक बार आप इस कंपनी के एनुअल रिजल्ट्स को भी देखिए, 2022 में 1800 करोड़ की सेल्स, 23 में यहाँ पे 1250 करोड़ की सेल्स, एंड अभी ढाई तीन सौ करोड़ की सेल्स, तो यही इरेगुलरिटी जो है हमें देखने को मिली थी सेल्स के टर्म्स में। एंड ये समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है कि कंपनी जब इतनी हाई ग्रोथ अचीव करती है सेल्स में, क्योंकि आप अगर 1800 करोड़ से पहले के नंबर्स देखोगे तो आपको आइडिया लग जाएगा कि ये सेल्स मेंटेन करना बहुत मुश्किल हो जाता है। एंड कहीं ना कहीं मीन सेल्स के पास में सेल्स ग्रोथ आती ही आती है फंडामेंटल बेसिस पे, तो वो एक फैक्टर समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है यहाँ पे। बट एनीवेज, इस कंपनी का लास्ट कॉर्पोरेट एक्शन एंड यहाँ पे अपडेटेड शेयर होल्डिंग पैटर्न भी आपके स्क्रीन पर आ रहा होगा। हमने सोचा इन डेटा पॉइंट्स को आपके लिए ऐड किया जाए। But with that said, I really hope you guys enjoyed this episode. पसंद आया प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना and I will see you guys in the next one.